गाइज अगर आपको ऐसे ओसम क्वालिटी के टेक वीडियो को एंजोई करना है तो आप हमारे चैनल एन्वी प्ले गेम्स को चेक आउट करना ना भूलें महाँ पर आप मैं से कई सारे प्रोडेट्स के रिव्यूस, अन्बॉक्सिंग, एक्स्प्लिनेशन एड इवन फैट्स भी बताते हैं सो दू चेक इट आउट, लिंक इन दे डिस्क्रिप्शन मोशी मोशी कोनेचीवा हो काईरी, यानी MMKH मैं हूँ MRJ and मैं तुम्हारे ले रहा हूँ कैसी थियोरी जो शायद तुमने कभी न सुनी हो अब रुक जाओ, hold your horses, पहले ही बोल दू तीन चीज़े पहली, थियोरी are for enjoyment, तुम थियोरी बनाते हो for watching, reading, enjoyment तुम इसका पूरा proof नहीं देख सकते कि ये थियोरी सच होगी की नहीं, you know थियोरी बस enjoyment के लिए होते हैं और कुछ नहीं second, मैं ये वीडियो इसलिए बना रहा हूँ, ताकि मेरी ये थियोरी तुमें force करे अपना दिमाग चलाने के लिए ताकि तुम अपने दिमाग को चलाओ, जादा दोडाओ, और तुमें अच्छे और result मिले तीसरी थियोरी, मतलब तीसरी पॉइंट ये वीडियो पूरी तरह से मेरी नहीं है, एह हूँट साउट आउट तु सोयर सेवेंट मेज, चैनल का लिंक शायद डिस्क्रिप्शन पे दिया होगा, ये थियोरी उसकी 40% है, 60% मेरी है फूर्थ चीज, हाँ मैंने बताया नहीं, बत बोल देता हूँ, अगर ये थियोरी सच हो जाती है, जिसके चांच से 0.1% है, तो तुम बहुत गंदे वाले स्पॉयल होगे ये, so that being said, let's roll the intro, दुक दूक मत लगां, 5 वी चीज बोल देताओ, इस वीडियो के 3 पार्ट से होँगे, क्योंकि ये बहुत बड़ी वीडियो होगी, so yeah, with that being said, finally, enjoy the intro, मैं मिलता हूँposition के दूसरे साइट पे तो ये थियोरी वहाँ पर स्टार्ट होती है जब डोफलामिंगो लॉग को कहता है कि अगर तू अपना इमोर्टलिटी सर्जिरी मेरे उपर कर देता और फिर खुद मर जाता अफकोर्स ये तेरे ओपी ओपी फूर्ट का साइड इफेक्ट है बट मैं तो इमोर्टल हो जाता और अगर मैं एक बार इमोर्टल हो जाता तो मैं मरी जुआ का उस ट्रेजर को यूज़ करके पूरी दुनिया पर राज करता हाँ उसने कुछ ऐसा ही कहा था तो ये नेशनल ट्रेजर मरी जुआ का है किया अब ड्रोफी के कहने से तो कुछ ऐसा लगता है कि ये कुछ ऐसा ट्रेजर है जो तुमें इतनी पावर तो देगा कि तुम दुनिया को कॉंकर कर दोगे बट यूज़ करने से मर भी जाओगे तो तुम इसको यूज़ तभी करना चाहोगे ना जब तुम इम्मोर्टल हो सो अभी मैं तुमें एक और चीज़ कहना चाहूँगा दो वर्ड ट्रेजर को बहुत ध्यान से रख ले क्योंकि ये ट्रेजर आने वाले पार्ट्स में बहुत इम्पोर्टन चीज़ प्ले करेंगे सो या ओपे ओपी नोमिका यूज़ करके डोफलामिंगो इम्मोर्टल होके मरी जुआ के ट्रेजर को लेना चाहता था ताकि वो दुनिया पे डूल करे एगेन ट्रेजर वर्ट को इम्पोर्टेंस दो अब हम चलते हैं मरी जुआ के लोकेशन के उपर तो मरी जुआ जहां पे सिचुएटड है यानि रेड लाइन उसके ठीक नीचे मिलता है हमें फिश्मेन आइलेंड अब फिश्मेन आइलेंड समूंदर के इतने नीचे उसको सनलाइट कैसे मिलता होगा इसी चीज़ का एंसर देत हुए फिश्मेन आइलेंड के किंग नेप्चूट ने हमें ये कहा कि एक ट्री है जिसका रूट हमें सनलाइट खीच के देता है इ फिश्मेन आइलेंड को एक दोम उजागर कर देता है अब तुम अपना दिमाग जरा लगाओ मैंने अभी कुछ देर पहले यही कहां था कि लोकेशन वाइस मरी जुआ आइलेंड फिश्मेन आइलेंड की ऊपर है सो कह यह मैक सेंस नहीं करता कि एक ट्री सीधा ऊपर फिश्मेन आइलेंड तक ही ग्रूब करेगा हां बिल्कुल मेक सेंस तो करता है हो बट हमें यह नहीं पता की स्ट्री के ब्रांचेस एंड पत्ती- कहां पर क्या हमें दिखाए नहीं गए है ना तो चलो मैं इसका भी छोटा से एक एंसर दे देता हूं प्री टाइम स्किप में हमें पता था एनिस लोबी इंपेल डाउन एंड मेरिन फोड आइलेंड एक तीन ट्राइंगल के रूप में मेरी जुआ के पास थे इंपेल पाट है जहां पर कभी भी अंधेरा नहीं होता क्यों नहीं होता उसका एंसर तुम्हें यह ट्री ही बताएगा दा ग्रेट संलाइट ट्री ओफी अब तुम सोचो एक गवर्मेंट जिसने वाइट सेंचुरी का मैमोरी फूरे दुनिया से मिटा दिया वोने गलिफ का राज चुपा दिया क्या वो एक ट्री के ब्रांचेस को मरी जुआ के पास नहीं रख सकता आइमीन उसका ब्रांचेस को रख के एनिस लोबी पर शिफ्ट नहीं कर सकता अब तुम कहोंगे मार्जी कैसी पागलो वाली बात करें सुबह सुबह क्या पीके बैठा है नहीं सुन लो जो ट्री अपने रूट से सनलाइट छोड़ता है वो अपने ब्रांचेस से भी तो छोड़ता होगा यह एब्सॉर्फ करके समझ रहे हो बात सिंपल फोटो सेंथेस की ही तो बात है है ना तो क्या तुम्हें नहीं लगता कि इसके जो ब्रांचेस हैं उसको किसी तरह से क्याइब करके उसकी संलाइट को हम डायरेक्टली इंपल डाउन आइन इस लोबी पर भेज सकते हैं अब तुम कोगे यह यह भी तो सैंस नहीं बनाता ना तो सुन लो हमने डोफला मिंगो के येस अनदर टाइम प्लीज वेलकम डोफला मिंगो डोफला मिंगो के फ्लेश ब क्लियर कर दिया है ओके सो इस थियोरी ने आइगेस यह भी सॉल्फ कर दिया कि यानि इस लोबी को लाइटलेस आइलेंड क्यों कहते हैं तो अगर अभी तक तुम नहीं समझे तो मैं यह दवर्ड नेशनल ट्रेजर को इसी ट्री को कह रहा था क्योंकि मडी जुआ हो सकता है यह ट्री जिसके ऊपर यानि जिसमें ही डेविल फ्रूट्स पैदे होते हैं उगते हैं ट्रेविल फ्रूट्स अब तुम कोगे कि तू फिर से नशा कर चुका है बट बिलीव में आज मैं नशा नहीं कर रहा है तुम खुद ही सोचो यह मेरीन गवर्मेंट्स या लोजिया फूजी टोड़ा भाई खतर नाक फल है वो खतर नाक जूसी जूसी नॉमीज वन उफ दा डैडलिएस फ्रूट आउट देर फिर तुम वर्टर सेवन आर्क में फिर से चलते हैं तो हमें स्पांडन को देखते हूं देखा है कि वो काकू एंड खलीफा को डेविल को बोल रहा था यानि भाई अब तो क्लियर हो गया ना समझ लो बातों को वो यही कह रहा था कि उसी पेड़ से उसको फ्रूट्स मिले हैं है ना अब मुझे पता है तुम्हारे मन में क्या चल रहा है बट रुक जाओ मैं उसका एंसर दूलगा रुक जाओ अब हम चलते हैं कोजू की ओडन की तरफ अफकोर्स एक वीडियो जिस पे कोजू की ओडन ना हो ना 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 नहीं हो सकता कोजू की ओडन मस्ट बी एड़ेड तो कोजू की ओडन ने ये कहा था कि कोजू की क्लैन ने वानो को इसलिए बंद कर दिया था क्योंकि वान न डेविल्फूट उजरव से बट क्या हो अगर वो डेविल्फूट उजर सो है ना मेइक सैंस एंड अगर तुम्हें याद हो तो हॉकिंज नहीं हमें इस आर्क में कहाता कि सी स्टोन जो है स्टोन्स वेपन्स की उपर तो तुम सी स्टोन का विशकार कब करोगे जब तुम्हारे घर पे आग लगी होगी तब ना तुम पानी लेके घर को मतलब पानी फेकोगे मतलब समझ रहे हो बातों को मैं यह कहना चाहत हो कि सी स्टोन का विशकार इसलिए हुआ वानों पे क्यों साल्व किया है बट मेन मुद्धा यही आता है कि अगर डोफला मिंगो इम्मॉर्टल हो जाता तो शायद वो उस फूरूट मतलब ग्रेट संट्री ऑफ इव पे जाता हैं सारे डेविल फूरूट्स को खाके मोस्ट प्रोविबली कब्जा कर लेता पूरी दुनिया को है ना न यह बात नहीं है अब तुमें जी वीवर मुझसे यह पूछोगे कि मतलब यह वर्ल्ड गवर्मेंट की ट्री है तो वर्ल्ड गवर्मेंट प्रेक्शन तु देती होगी मैं तेरी बातों पे बिलीव करता हूँ अब बता पाइलेट्स को कैसे मिलती है फूरूट्ट हूरू यूनो सम्थिंग गाइस यह चीज मैं तुमें पार्ट्टू में बताऊंगा सो या यह थूरी यहीं पे कथम होता है मैं तुम्हें एक बार फिर से एक हाईलाइट दे देता हूँ मरीजुआ पे एक आइलेंड मतलब एक ट्री है जिसका नाम है संलाइट ट्री ओफीव जो वहाँ पे डेविल फ्रूट उगाती है वो डेविल फ्रूट वर्ल्ल गवर्वर्मेंट अपने गवर्मेंट एमप्लोई को देती है ताकि अपने आर्मी को वो स्ट्रॉंग कर सके डोफ्लामिंगो का ये कहना कि उसी मॉटल होके मरी जुआ का आई ट्रेजर चाहिए ताकि वो रूल करे प्रूब्स दैट वानों में सी स्टोन का इंविंशन होना प्रूब्स दैट कि डेविल फ्रूट की आर्मी ने वानों पे कभी हमला किया होगा अगर तुम्हें कुछ भी समझ मेंना आए तो मूझे मुझे पूच सकते हो अगर तुम्हें लूप होल्स मिलते हैं वीडियो पर तो प्लीज कमेंट करना वीडियो को like, share and subscribe करना तुम्हें पता हैं मैं नहीं बोलता चैनल मेरा बुप्eral उड़ गया था बट तभी लैट स् beginning with that being said guys I take my leave sayonara enjoy the outro the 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 झाल झाल